नमस्कार, स्वागत, अभिवादन आपका, मैं Durgendra Chauhan हूँ। राजनीति अगर सही मायने में कहा जाए तो टोपी ट्रांसफर करने का खेल है। इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके सर। नेता टोपी ट्रांसफर किया करते हैं और जनता जब सम्मान में उन्हें टोपी पहनाती है और बड़ी उम्मीदों के साथ में, टोपी सम्मान का भी प्रतीक है, जैसे पगड़ी, साफा, उसी तरह टोपी भी सम्मान का प्रतीक है। जनता जनार्दन जब अपने नेता को सम्मान से टोपी पहनाती है तो नेता उस टोपी को भी ट्रांसफर कर देते हैं किसी और को। उत्तर प्रदेश में अगर बात करें टोपी वाली राजनीति की, तो सबसे पहले समाजवादी पार्टी के लोग लाल टोपी लगाकर हर कार्यक्रम में नजर आए। और पिछले कई वर्षों से, मुझे लगता दस साल से तो हम देख ही रहे हैं, दस बारह साल से पुरानी समाजवादी लाल टोपी बहुत पुरानी है, लेकिन इधर दस साल से इसका चलन बढ़ा और पाँच साल से जब से विपक्ष में है समाजवादी पार्टी, इस बार भी विपक्ष में है, लेकिन 2017 से समाजवादी पार्टी में जो टोपी लगाना एक तरीके से अनिवार्य कर दिया गया, पार्टी के मुखिया से लेकर सारे नेता, यहाँ तक कि अखिलेश यादव जब अपने पिता से उनके उनके ड्राइंग रूम में मिलते हैं तो पिता पुत्र दोनों लाल टोपी लगाए रहते हैं। इस तरीके की भी तस्वीरें सामने आई। 2022 के चुनाव में प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक सबने टोपी पर निशाना साधा। उत्तर प्रदेश की चुनावी जनसभाओं में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तो कहा कि ये रेड अलर्ट है, लाल टोपी, रेड अलर्ट। तमाम सभाओं में उन्होंने इस शब्द का इस्तेमाल किया। और 2017 में जब मुख्यमंत्री बने थे योगी आदित्यनाथ, उसके बाद वो कई मर्तबा जब जब विधानसभा में समाजवादी पार्टी के लोग या विधान परिषद में टोपियां लगाकर, लाल टोपियां लगाकर जैसा कि वो रेगुलर जाया करते थे, पहुंचे, तो मुख्यमंत्री ने कहा कि भाई ये सदन का कल्चर नहीं, ये ड्रामा कंपनी के लोग हैं, ये नौटंकी वाले लोग हैं। इसको लेकर बड़ा हंगामा मचा। लेकिन इसके ठीक उलट अगर उत्तराखंड में चुनावी सभा में प्रधानमंत्री कोई टोपी लगा लेते हैं तो वो ट्रेंड बन जाती है। काशी में अपने जो संसदीय क्षेत्र है वहां पर अगर प्रधानमंत्री रोड शो करते हैं, चुनावी रोड शो करते हैं और कोई टोपी लगा लेते हैं तो वो ट्रेंड बन जाता है।
और ये तो बात, बात चुनाव की है। अब लाल टोपी को रेड अलर्ट बताने वाली भारतीय जनता पार्टी ने भी सैफरन सैफरन यानी कि भगवा टोपी जारी कर दी है। एक टोपी का नया डिजाइन। कल भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस है। पूरे देश में ये पार्टी पूरी तरीके से काबिज है और विश्व में सबसे बड़ी पार्टी है। पूर्व संध्या पर आज ऑफिशियल टोपी लॉन्च की गई, यानी भारतीय जनता पार्टी ने एक अपनी टोपी लॉन्च कर दी और कहा जा रहा है कि इसकी डिजाइन गुजरात भारतीय जनता पार्टी ने की है और वहां के जो अध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी गुजरात के, उनकी देखरेख में टोपी डिजाइन की गई है। मंथन में आज बात हो गई टोपी वाली सियासत। बीजेपी ने अपनी कैप के नए डिजाइन को अप्रूव करते हुए उसे जारी कर दिया है। <clears throat> अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी ने टोपी का नया डिजाइन जारी किया है और पहले एक बार जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तराखंड के दौरे पर गए थे या उससे पहले कई मर्तबा उन्होंने ये एक टोपी लगाकर वो अवतरित हुए मंचों पर, चाहे कार्यक्रमों में चाहे चुनावी सभाओं में, तो ये कहा गया कि ये तो आज़ाद हिंद फौज वाली टोपी है, यानी कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस वाली टोपी। लेकिन जब उत्तराखंड का चुनाव आया तो ये कहा गया तो उत्तराखंडियत की आन बान शान और पहचान है ये टोपी। बात यहीं तक नहीं रुकी। जब ये दो तीन दिनों से चर्चा थी कि भारतीय जनता पार्टी नई टोपी लॉन्च करने वाली, यानी जो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की जो एक ड्रेस कोड है, अब पूरे देश में हिंदुत्व का प्रचंड आगाज होने के बाद अब पूरे देश में ड्रेस कोड भगवा है। भारतीय जनता पार्टी का नेता से लेकर कार्यकर्ता तक उसके पास दर्जनों भगवा शर्ट, अंगोछे, तमाम इस तरीके के परिधान उनके पास हैं। लेकिन ये टोपी टोपी आरएसएस के लोग लगाते थे और उनकी टोपी का कलर कुछ अलग था, इस तरह का बिल्कुल नहीं था भारतीय जनता पार्टी का। लेकिन प्रधानमंत्री ने ये टोपी लगाकर एक बार फिर इसे ट्रेंड में ला दिया है।
आज तमाम नेता, ये मुख्तार अब्बास नकवी, प्रहलाद जोशी हैं, दोनों केंद्रीय मंत्री हैं, तमाम नेता इसी टोपी के साथ अपनी सेल्फी ट्विटर पर डालते नजर आए। ट्विटर पर इस भारतीय जनता पार्टी की नई टोपी आज ट्रेंड कर रही है। प्रहलाद जोशी हैं और कई नेता हैं इस टोपी के साथ में हैं। इस टोपी में कमल का निशान है और कमल के निशान के साथ साथ कई अन्य तरीके के इसमें डिजाइन दिए गए और इस कई संकेत और संदेश हैं। अब सवाल ये उठता है कि भाई जो पार्टी टोपी वालों को नौटंकी वाला कहती थी, रेड अलर्ट कहती थी, उसे टोपी क्यों <laughs> लगानी पड़ रही है? हालाँकि टोपी आज से नहीं, आजादी के आंदोलन में गांधी जी ने जो टोपी लगाई उसे गांधी टोपी कहा गया और आजाद भारत में भी गांधी टोपी लगाने वाले लोग एक तरीके से सच्चे राष्ट्रवादी कहे जाते थे। लेकिन अब परिभाषा बदल गई। मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में जो ये वाली टोपी लगाएगा, भगवा टोपी, आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं, मुझे लगता है राष्ट्रवाद का सबसे बड़ा चिन्ह ये भगवा टोपी होने जा रही है। तमाम युवा भी आपको ये लगाए टोपी नजर आएँगे, क्योंकि जिस तरह आजादी के आंदोलन के बाद शांति के प्रतीक, विश्व के सबसे बड़े नेता महात्मा गांधी की वो सफेद टोपी, गांधी टोपी, जिसे कांग्रेस ने अपना ऑफिशियल ड्रेस कोड में उसे शामिल किया था। और, और कांग्रेस में ये नहीं कि गांधी की टोपी अलग, नेहरू गांधी टोपी लगाते थे, नेहरू की जैकेट अलग, मौलाना की टोपी अलग, हर तरीके के रंग थे कांग्रेस में। लेकिन अब तो कांग्रेसी ही गांधी टोपी लगाना भूल गए हैं। अब कोई किसी कांग्रेसी के सिर पर गांधी टोपी दिखती नहीं है। कुछ लोग कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने ये जो अपनी नई कैप जारी की है, नई टोपी जारी की है, वो पहाड़ी कैप से प्रेरित होकर इस डिजाइन को तैयार किया गया है। प्रधानमंत्री मोदी अक्सर उत्तराखंड के दौरे पर रहते हैं और वो उन्होंने एक तरीके से उपासना या ध्यान केंद्र भी अमरनाथ, बाबा केदारनाथ में, माफ कीजिएगा, बनवाया है उन्होंने। लेकिन इस बार उन्होंने पहाड़ी टोपी गणतंत्र दिवस के दिन तब पहनी थी जब पहाड़ी टोपी, मैंने बताया कि सुर्खियों में आ गई थी। देश विदेश में पहाड़ी टोपी को सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज की टोपी समझा गया था उस वक्त, लेकिन बाद में साफ हुआ कि प्रधानमंत्री ने जो टोपी पहनी है वो पहाड़ी टोपी है। इसके बाद जैसा मैंने बताया कि आर पाटिल, आर, आर पाटिल हैं, गुजरात कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष, माफ कीजिएगा, बड़े करीबी हैं नरेंद्र मोदी और अमित शाह के।
उन्होंने इस टोपी को डिज़ाइन कराया। ज़ाहिर सी बात है बड़े नेताओं से चर्चा करके, और फिर ये टोपी बड़े पैमाने पर तैयार की गई। और इस तरीके से आड़ी धारियाँ हैं इस, इस टोपी में, आपको दर्शकों को बता दें, और इसमें भाजपा लिखा हुआ है। दूसरी तरफ टोपी के अगले हिस्से में पहाड़ी टोपी में जहां शंख बना होता है, ठीक उस जगह पर बीजेपी की कैप में कमल का फूल बना हुआ है। कमल का पुष्प यानी फूल बीजेपी का चुनाव निशान है। और अगर इस कैप में प्रमुखता से नजर डाली जाए तो तमाम चीजें इस तरीके की नजर आती हैं। पीएम मोदी ने गुजरात के दौरे के दौरान भी ये टोपी पहनी थी और कहा जा रहा था कि उसी दौरान इसकी ऑफिशियल लॉन्चिंग कर दी गई थी। सी आर पाटिल ने इस टोपी को 11 मार्च को लॉन्च किया था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के स्थापना दिवस जो कि कल है, उसके ठीक पहले एक दिन पूर्व पूर्व संध्या पर आज ये टोपी पहने तमाम नेता नजर आए। तो ये कहा गया कि राष्ट्रीय स्तर पर लॉन्चिंग, गुजरात में लॉन्चिंग 11 मार्च को, जब प्रधानमंत्री का गुजरात दौरा था। गुजरात में इसी साल चुनाव है, पांच राज्यों के चुनावी नतीजे के बाद 10 मार्च के बाद जब 11 मार्च को प्रधानमंत्री सीधे गुजरात जा पहुंचे, उन्होंने तरह तरह कई रोड शो किए। तो उन रोड शो के दौरान एक अलग रूप रंग में प्रधानमंत्री नजर आए, उनके सिर पर ये टोपी थी। ये सी आर पाटिल हैं, उनके बगल में जो वो दृश्य जो हम दिखा रहे थे आपको, प्रधानमंत्री के साथ सी आर पाटिल ने ये टोपी पहली बार प्रधानमंत्री ने वहां पर पहनी थी। तो कुल मिलाकर ये टोपी चर्चा में है। इतनी सारी बातें हम आपको टोपी को लेकर बता रहे हैं, लेकिन टोपी तमाम राजनीतिक दल लगाते हैं। आम आदमी पार्टी की अपनी टोपी जिसमें आप लिखा है, झाड़ू बनी है, इसी तरीके से बाकी दल भी करते हैं। लेकिन ये एक बात बिल्कुल कॉमन है कि इधर जो मॉडर्न पॉलिटिक्स है वो भले ही भारतीय जनता पार्टी के लोग समाजवादी पार्टी के लोगों को आड़े हाथों लें, रेड अलर्ट बताएं, उन्हें गुंडों की पार्टी बताएं, उन्हें ड्रामा कंपनी बताएं, लेकिन खुद भी टोपी पहनने के लिए मजबूर हैं। अब जरा थोड़ा सा नेपथ्य में आपको ले चलते हैं। जब उत्तर प्रदेश समेत पांच राज्यों के चुनाव के दौरान जब उत्तर प्रदेश के चुनाव प्रचार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उतरे तो उन्होंने इस टोपी पर क्या कहा, लेकिन इससे पहले सदन में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री टोपी पहनने वालों को ड्रामा कंपनी नौटंकी कहा था। पहले योगी को सुनिए।
मैं एक कार्यक्रम में गया था, तो अन्नप्राशन के लिए छोटा सा छह महीने का बच्चा था, उसको अन्नप्राशन के लिए मैंने उठाया। तब तक जिस महिला का वो बच्चा था उसके साथ एक लगभग ढाई तीन साल का एक बच्चा और था।
अच्छा, मैं इधर उसको अन्नप्राशन करा रहा था, तब तक वहाँ पे एक पार्टी के कुछ लोग विरोध करने के लिए आ गए। उन्होंने टोपी पहनी हुई थी। वो बच्चा, ढाई साल का बच्चा क्या कहता है, मम्मी मम्मी देखो वो गुंडा गुंडा। अब आप देखिए कि एक दो साल ढाई साल का बच्चा के मन में टोपी पहन करके आने वाले व्यक्ति के बारे में क्या धारणा है। वो अपनी माँ से चिपट करके, चिपक करके कहता है कि मम्मी मम्मी देखो गुंडा गुंडा। यानी ये धारणा सामान्य रूप से बन चुकी है। और इसीलिए मैं अपील करूँगा नेता प्रतिपक्ष, आप पगड़ी पहन करके आते तो अच्छा लगता, गाँव का साफा पहन करके आते तो मैं उसका अभिनंदन करता।
<laughs> मुख्यमंत्री कैसे चुटकी ले रहे हैं सदन में, विधानसभा और विधान परिषद जैसे सद, सदन हैं, वहाँ वहाँ मुख्यमंत्री विधानसभा के अंदर एक कह रहे हैं नेता प्रतिपक्ष जो पहले थे राम गोविंद चौधरी, इस समय तो नेता विरोधी दल अखिलेश यादव खुद हैं, लेकिन 2017 से 22 के जो नेता प्रतिपक्ष से राम गोविंद चौधरी, वो कह रहे थे कि भाई अच्छा होता कि पगड़ी साफा पहन कर आते, आप ये टोपी पहन कर आ गए। वो कह रहे, एक एक मैं सुन रहा था विधान परिषद में बड़ी गर्मा गर्म बहस चल रही, तो योगी जी कह रहे थे कि भैया ये नौटंकी वाले हैं, ड्रामा वाले हैं, यहाँ तक उनको कहा गया, और अब कह रहे हैं गुंडा गुंडा गुंडा। तो तो अब ये जो टोपी वालों पर जो तंज और सियासत होती थी, अब भारतीय जनता पार्टी जब टोपी पहन रही तो क्या विपक्ष उसे बख्शेगा? विपक्ष भी कुछ कहेगा। लेकिन बार बार मेरे दिमाग में आ रहा है कि भैया ये टोपी क्यों जरूरी हो गई इतनी ज्यादा, इतनी ज्यादा ये राजनीतिक दलों को। ठीक है, वो कहते हैं कि भाई लोहिया जी टोपी लगाते थे, वो विरासत में लेकर आए समाजवादी, कांग्रेसी को गांधी जी ने दे दिया। ये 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 भारतीय जनता पार्टी वाले अचानक इन्हें इन्हें टोपी क्यों लगा रहे हैं भाई ये? ठीक है, वो उनका अपना पार्टी का निर्णय ये एक, एक पहलू हो सकता है, लेकिन ऐसी क्या कोई बहुत महत्वपूर्ण बात हो गई, क्या इसकी जरूरत पड़ने लगी, क्या पार्टी को और विस्तार के लिए और प्रभावशाली बनाने की ये सब चीज़ें जरूरी हैं? हम कोशिश कर रहे हैं कि इन चीज़ों को बहुत बारीकी से बताने वाले राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ जुड़ें, लेकिन कुछ दिक्कतें हैं, अभी जुड़ नहीं पा रहे हैं, नेटवर्क और तमाम तकनीकी खामियों के कारण वो जुड़ नहीं पा रहे हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनाव के दौरान समाजवादियों की टोपी को क्या कहते थे, वो भी सुनिए।
को लाल टोपी वालों को लाल बत्ती से मतलब रहा है। उनको आपके दुख तकलीफ से कोई लेना देना नहीं है।
ये लाल टोपी वालों को सत्ता चाहिए। घोटालों के लिए, अपनी तिजोरी भरने के लिए, अवैध कब्जों के लिए, माफियाओं को खुली छूट देने के लिए। ये लाल टोपी वाले यूपी के लिए रेड अलर्ट है, रेड अलर्ट, यानी खतरे की घंटी है। लाल।
<laughs> मोदी जी कह रहे हैं खतरे की टोपी है, लाल टोपी वाले उत्तर प्रदेश के लिए खतरा है। खैर, चुनाव परिणाम पक्ष में आए भारतीय जनता पार्टी के, तो उनकी ये बातें प्रभावी रही, जनता ने सुनी शायद, तभी सत्ता में आ गई भारतीय जनता पार्टी, दोबारा इतिहास रच दिया। लेकिन एक लाल टोपी के बारे में यह नजरिया, लेकिन जो टोपी भारतीय जनता पार्टी पहनने जा रही है वो क्या उस पर कोई टिप्पणी नहीं होगी? क्या उसे सीधे देवी देवताओं से जोड़ दिया जाएगा? क्या, क्या होगा? टोपी वाली राजनीति बड़ी अबूझ पहेली जैसी है, हो सकता है। और दिल्ली में बीजेपी संसदीय दल की बैठक से पहले पार्टी के सभी सांसद इस टोपी में नजर आए। ये टोपी पहने हुए, भगवा टोपी, और खास तौर पर बड़ी विशेषता से डिजाइन से बनाया गया है और इसे सारे सांसद नजर आए। प्रधानमंत्री ने गुजरात में इस टोपी को पहनकर इसकी आधिकारिक रूप से तो इसको सहमति अपनी दही दी। इस टोपी को पहनकर जो आज लोग आए, तमाम सेल्फी और तमाम फोटो सेशन भी हुआ, जारी किया गया। लेकिन सवाल यही है कि टोपी, क्या ये भी होगा कि मेरी टोपी और तेरी टोपी, मेरी टोपी अच्छी, आपकी टोपी रेड अलर्ट? और यही नहीं, एक कांग्रेस के एक ट्विटर हैंडल से ये जारी करके कहा गया, विपक्ष है, हो सकता है भाई बहुत इसको मैं पुष्टि नहीं करता, लेकिन ये कहा गया कि भाई टोपी के साथ साथ में बीजेपी के सांसदों को एक खास तरीके की चॉकलेट भी दी गई संसदीय दल की बैठक के दौरान। और इस ये चॉकलेट, जो चॉकलेट है, ये बूस्टर डोज के रूप में दी गई, एनर्जी बूस्टर के रूप में दी गई कि उनमें एनर्जी आ जाए, और इसमें प्रधानमंत्री की फोटो भी छपी हुई इस चॉकलेट में। तो ये, ये भी एक, एक मॉडर्न पॉलिटिक्स, मैं, मैं ये कह रहा हूं कि मॉडर्न पॉलिटिक्स का हिस्सा है। एक सांसद ये चॉकलेट खाते हुए भी नजर आए, बूस्टर डोज वाले।
और हमारे सहयोगी बता रहे हैं कि झारखंड के कांग्रेस सेवा दल ने ये चॉकलेट वाला ट्वीट किया है। <laughs> मोदी की फोटो भी उन्होंने ट्वीट की है और नेताजी को एक नेताजी चॉकलेट खाते हुए, संभवतः ये सांसद हैं, ये खाते हुए इनकी फोटो ट्वीट की है। तो ये मॉडर्न पॉलिटिक्स है। कहाँ एक भेली गुड़ और एक लोटे पानी से राजनीति भारत में शुरू होती थी, चॉकलेट बूस्टर वाली एनर्जी वाली चॉकलेट तक आई। अच्छी बात है, तरक्की कर रही। फिलहाल स्थापना दिवस की पूर्व संध्या पर देश और दुनिया में फैले या देश और दुनिया में रहने वाले भारतीय जनता पार्टी के करोड़ों करोड़ सदस्यों को, नेताओं को, मंत्रियों को, मुख्यमंत्रियों को, प्रधानमंत्री को ढेर सारी शुभकामनाएँ हमारी ओर से। बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और इस नए टोपी के लिए भी शुभकामनाएँ कि ये टोपी पहनकर जितने भी सांसद विधायक भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं और ये टोपी अपने सिर पर वो धारण करेंगे, इस टोपी की लाज वो जरूर रखें, इस टोपी की लाज को जरूर रखें। राजनीतिक समीक्षक राघवेंद्र राजू जी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। राघवेंद्र जी, भारतीय जनता पार्टी ने भी टोपी जारी कर दी है, आधिकारिक टोपी है। भारतीय जनता पार्टी के लोग ये आधिकारिक टोपी लगाएँगे। अभी तक वो पटका गमछा डालते थे, मोदी जी जो गमछा डालते थे वही ट्रेंड बन जाया करता। ये टोपी भी मोदी जी ने लगाई और ट्रेंड बन गई और आज संसदीय दल की बैठक में इसे आधिकारिक मान्यता भी दे दी गई। टोपी का लंबा इतिहास है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी, जैसा भी मैंने अपने दर्शकों को बताया और सुनाया भी कि चुनाव के दौरान प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री ये कहते रहे कि भाई लाल टोपी रेड अलर्ट है, जबकि समाजवादी कह के थक गए कि भाई ये लोहिया जी वाली टोपी है। अब टोपी लगाने की जरूरत क्या पड़ गई? क्या आउटफिट में कोई कमी थी, कोई संदेश है, कोई संकेत है, क्या है? ये तो अभी भी पार्टी ही बता सकती है, लेकिन जाहिरा तौर पर ये चीज़ें सामने आई हैं। राजू जी।
दुर्गेश जी, जहाँ तक टोपी की बात है, जनसंघ के समय उन्नीस सौ इक्यावन बावन से आपने देखा होगा कि आरएसएस 1925 के बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने हमेशा जितनी भी शाखाएँ लगाई है उसमें प्रॉपर ड्रेस रहती है। टोपी से लेकर के, दंड से लेकर के, टाई बेल्ट जूते से लेकर के सारा ड्रेस उन्होंने जो है आरएसएस की जितनी भी शाखाएँ पूरे भारतवर्ष में आपने देखी होगी, उनमें आवश्यक है कि आप काली टोपी लगा करके संघ की उस मीटिंगों में जाया करते थे। जाहिर है, हो सकता है कि संस्कार जो हमारे पुराने थे, और आपने देखा होगा जो आपने अभी चर्चा में कहा भी कि कांग्रेस में भी सेवा दल का जो भाव था, और पहले कांग्रेसी जो कल्चर था उसमें भी लोग टोपी लगा करके ही अपने मंत्रिमंडल के जितने भी मंत्री थे, आपने देखा होगा उस समय जब मैं छात्र राजनीति के दौर में था तो उस समय सारे लोग जो है टोपी लगा करके ही चला करते थे। और राजस्थान में तो ये परंपरा ही है। राजस्थान की जो परंपरा है, उस परंपरा को मैं समझता हूँ। पूरे विश्व में माना जाता था कि पगड़ी बाँध करके, टोपी लगा करके लोग वहाँ पर जाया करते तो हो सकता है कि भारत में एक नई संस्कृति जो हिंदू राष्ट्र की संस्कृति है, और भारत जो हिंदू राष्ट्र की बात चल रही है, और भारत को हिंदू राष्ट्र कैसे बनाया जाए, आपने देखा होगा कि कल एक डिबेट में, चर्चा में, कभी सम्मेलन में आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता थे भाई संजय जी तो वो कह रहे थे नहीं, भारत हिंदू राष्ट्र नहीं हो सकता, क्योंकि ये, लेकिन जब जिस देश में अस्सी परसेंट लोग हिंदू है और पूरे भारतवर्ष में हर जगह इस बात की एक चर्चा भी है। अभी नेपाल के प्रधानमंत्री जी भी आए तो नेपाल भी अपने को हिंदू राष्ट्र मानता है, लेकिन भारत में एक बहुत बड़ा तबका अस्सी परसेंट की आबादी सेवेंटी नाइन पॉइंट कुछ हिंदू की है। तो मैं समझता हूँ उस संस्कृति को साकार करने के लिए एक नए अध्याय, एक नए इतिहास और एक नए संदेश को पूरे भारतवर्ष में कि हमारा कार्यकर्ता अनुशासित है, कार्यकर्ता हमारा एक सिपाही है और उस कार्यकर्ता को ये एहसास होता रहे कि वो आप जनसेवा के भाव में हो। जैसे आपने देखा हो कि जब अन्ना हजारे का आंदोलन चला था तो आपने देखा अन्ना हजारे से लेकर सारे लोग टोपी लगा के बैठा करते तो ये प्रचलन है।
ये तो गांधी टोपी लगाते थे राघवेंद्र जी, अन्ना तो गांधीवादी हैं, गा, गांधी के विचारों की बात करते हैं तो वो तो गांधीवादी टोपी लगाते थे। लेकिन ये आपको लगना ना कि भारतीय जनता पार्टी को जो उनका मात्र संगठन है संघ, तो बहुत दिनों से 1925 से टोपी लगाते आ रहे हैं, तो क्या ये संघ का इनिशिएशन है कि भाई अब आपको अगर पूर्ण रूप से पूर्ण हिंदूवादी है, पूर्ण पूर्ण रूप से हिंदुत्व की राजनीति करनी है तो आपको टोपी लगानी पड़ेगी, भारत की एक तरीके से आपको एक अलग पहचान बनानी पड़ेगी कि भाई टोपी वाले लोग बड़े अनुशासित होते हैं। और ये भी जैसा मैंने अभी कहा कि अब ये भी पहचान होगी, राष्ट्रवाद की पहचान ये टोपी होगी। हालाँकि विपक्ष, विपक्षी दल इसे अलग-अलग तरीके से देख रहे हैं। हम कांग्रेस के कुछ नेताओं को देख रहे थे, वो इस टोपी पर टिप्पणी कर रहे थे कि भाई हिटलर भी ऐसी टोपी लगाया करता था, लेकिन उनके अपने विचार हो सकते हैं। लेकिन मेरा, मेरा जो आपसे ये जानना चाहते हैं कि क्या ये संघ के इनिशिएशन पर, संघ के प्रयास या संघ के कहने पर या संघ से प्रेरित होकर ऐसा किया होगा?
नहीं, आपकी बात एकदम सही है दुर्गेंद्र जी। संघ जो है पूरा इसका रीढ़ है और भारतीय जनता पार्टी का जो खाता है जिस तरीके से है, संघ जो है उसमें बहुत ज्यादा आपने देखा है हस्तक्षेप रखता है। तो स्वाभाविक रूप से है कि जितने भी भारतीय जनता पार्टी के बड़े चेहरे हैं, वो प्रशिक्षित होकर के संघ से ही आए हैं और संघ में उन्होंने प्रशिक्षण लिया है। तो ये एक अच्छी परंपरा है। मैं तो समझता हूँ कि जब वो उनका गाना ही बजा इस बार कि हम राम को लाए हैं, हम कृष्ण को लाएँगे, हम दुनिया में फिर से भगवा लहराएँगे, तो भगवा टोपी और भगवा झंडा, केसरिया हमारी शान, केसरिया से हमारी पहचान, तो निश्चित तौर पर ये टोपी के बाद मैं समझता हूँ हिंदू राष्ट्र की जो परिकल्पना है, भारत में हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना का एक आपने एक नया अध्याय शुरू कर दिया है और उस अध्याय का एक संदेश भी ये हो सकता है। तो अब।
ठीक है राघवेंद्र जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने अपने विचार रखे, अपने अपने जो आपका जो इस मामले में सोचना है, कहना है, वो आपने रखा। हो सकता है कि ये एक संघ इसकी पृष्ठभूमि में कोई पृष्ठभूमि तैयार कर रहा हो और एक तरीके से कुछ और चीज़ें भी सामने को दिखें, लेकिन बहुत शुक्रिया राघवेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। तो ये टोपी वाली सियासत पूरे देश से लेके अब मुझे लगता है टोपी वाली सियासत 2024 जैसे जैसे करीब आएगा, ये सियासत और दिखेगी, इसके कई रंग कई रूप दिखेंगे।